हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आप जानते होंगे सभी आ, honey singh को, बहुत फेमस सिंगर हैं, yo yo honey singh के नाम से इनके काफ़ी सारे आ, जो एल्बम्स आए हुए हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। अब ये कैसे हमारे वीडियोस में आ गए, जहाँ पर हम जुडिशरी से रिलेटेड, लॉ से रिलेटेड चीज़ें देखते हैं, वीडियोस देखते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं। तो दिल्ली कोर्ट में honey singh की वाइफ ने domestic violence एक्ट के अंडर एक कंप्लेंट फाइल की है और दिल्ली कोर्ट ने honey singh को डायरेक्ट किया कि आप 3 सितंबर को कोर्ट में हाजिर होंगे। दिल्ली कोर्ट ने बोला कि no one is above law, और जो कि honey singh के जो वकील थे पिछले काफ़ी टाइम से एडजर्नमेंट सीक कर रहे थे, वो एडजर्नमेंट्स ले रहे थे, वो बोल रहे थे कि honey singh जो है अपनी हेल्थ के कारण, हेल्थ रीजंस के कारण कोर्ट में नहीं पेश हुए। तो 3 सितंबर के लिए क्लियर डेडलाइन अब दिल्ली कोर्ट ने दे दी है और honey singh को बोला है कि आप कोर्ट में हाजिर होंगे। domestic violence के जो केस में आप इन्वॉल्व है उसके बारे में आपको क्या कहना है, जो भी चीज़ें हैं, जो भी प्रोसीडिंग है उसमें आप पार्टिसिपेट कीजिए। तो क्या है ये केस, इसके बारे में डिस्कस करूंगा। अब ये केस हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, because domestic violence act जो है बहुत सारी स्टेट्स का पार्ट है, सिलेबस का पार्ट है, खासकर उन लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जो राजस्थान जुडिशरी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अक्टूबर या नवंबर 2021 में Prelims का exam होगा। domestic violence एक्ट जो है डायरेक्ट वहाँ पर सिलेबस में है, तो उसके कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन, किस सेक्शन में एप्लीकेशन फाइल होती है, किस तरह के रिलीफ सीख कर सकते हैं, वो हम इस वीडियो के माध्यम से सीखेंगे। आ, पहले एक अनाउंसमेंट, जो भी लोग जुडिशरी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जुडिशियल सर्विसेज के लिए, स्टेट स्पेसिफिक सिलेबस को ध्यान रखते हुए हमारा जो कोर्स है वो क्रिएट हो चुका है, प्लेटफॉर्म पर अपलोड कर दिया है हमने pre recorded videos, prelims, mains और इंटरव्यू तीनों स्टेजेस को कवर करते हुए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं, डेमो लेक्चर्स है वहाँ पर, कोर्स का कंटेंट देखिए, अगर आपको अच्छा लगे तो बहुत रीजनेबल फ़ी पे कर कर आप कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। तो क्या है ये केस, shalini talwar जो कि honey singh जी की वाइफ है versus Hirdesh Singh and others, ये केस का टाइटल है। दिल्ली कोर्ट में ये पेंडिंग है। तो दिल्ली कोर्ट ने फेमस जो बॉलीवुड सिंगर हैं उनको डायरेक्ट किया है कि आप 3 सितंबर को कोर्ट में हाजिर हो और domestic violence case में आपको जो भी कहना है, जो आप, जो कि आपकी वाइफ shalini talwar ने फाइल किया है उसके बारे में आप बताइए क्या कहना चाहते हैं उस केस के बारे में। तो बैकग्राउंड अगर बात करें तो जो एप्लीकेंट थी या कंप्लेनेंट भी कह सकते हैं, जो उनकी वाइफ है शालिनी जी, उन्होंने section 12 of protection of women from domestic violence act 2005 में ये केस फाइल किया सेक्शन 12 में। तो ध्यान रखना है, Prelims में क्वेश्चन आए तो कौन से सेक्शन में कंप्लेंट डलती है, सेक्शन 12 में। उन्होंने अलेज किया कि जो सिंह है honey singh और उनके फैमिली मेम्बर्स ने उनको बहुत ही क्रूअल तरीके से ट्रीट किया, उनको धमकाया भी, क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी हुई वहाँ पर, उनको हर्ट किया, ब्रूटल वायलेंस हुआ वहाँ पर, और उन्होंने ये बोला कि और भी लोगों के अगेंस्ट ये लोग ऐसा करते हैं जो कि उनकी डिमांड्स को फुलफिल नहीं करते। तो इस तरह के एलिगेशन जो थे honey singh और उनकी फैमिली मेम्बर्स के अगेंस्ट लगे हैं। उन्होंने साथ ही साथ ये भी बोला कि जो वो कंप्लेनेंट है, she was living under a constant fear as the respondents have threatened her of physical harm. मतलब फिजिकल हार्म का भी उनको खतरा था और वो कांस्टेंट फियर में काफ़ी टाइम तक रही हैं। इस तरह के एलिगेशंस जो हैं वो honey singh और उनके फैमिली मेम्बर्स के अगेंस्ट है उस कंप्लेंट में। अब जनरली जो होता है कंप्लेंट फाइल करने के बाद, अगर आप प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं या आप आगे जाके जुडिशियल ऑफिसर्स भी बनेंगे तो आप देखेंगे लास्ट में एक प्रेयर होती है, प्रेयर का क्लॉज होता है कि आप मांगना क्या चाहते हो, कोर्ट से क्या रिलीफ मांग रहे हैं। तो ये प्रेयर क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो इस कंप्लेंट में क्या प्रेयर हुई है, कंप्लेनेंट जो थी वाइफ, उन्होंने बोला कि honey singh को बोला जाए एक तो वो रेंट दे पाँच लाख रुपए महीना, दूसरा चीज़ उन्होंने बोला कि उनको रिस्ट्रेन किया जाए, उनको रोका जाए जो भी रिस्पोंडेंट्स हैं कि वो अपनी कि-, किसी भी कोई भी उनकी प्रॉपर्टी है जैसे मैट्रिमोनियल होम है उसको डिस्पोज ऑफ ना करे, बेच ना दे, ना ही कोई स्त्रीधन। स्त्रीधन क्या है ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओगे कि स्त्रीधन का क्या मतलब होता है। तो जो स्त्रीधन है उसको भी डिस्पोज ऑफ ना करे। साथ ही साथ उन्होंने एडिशनल एक इंटरिम कंपनसेशन मांगी दस करोड़ रुपए की honey singh और उसके फैमिली मेम्बर्स के अगेंस्ट, क्योंकि उन्होंने इतनी यातनाएं, इतनी हरासमेंट जो है उनके वहाँ सही है। तो ये था सारा किस्सा। अब तीन सितंबर को पेशी होगी, उसके बाद क्या होगा उसके बारे में फिर से हम डिस्कस करेंगे अपने जुडिशियल प्रिपरेशन के एंगल से, ठीक है। एक होता है कि हमारा हाँ मीडिया में आपको हाईलाइट्स दिखेंगी, बट हम जुडिशरी के पॉइंट से सीखेंगे कि क्या आगे प्रोसीडिंग हुई है, सो that हमें वो जुडिशियल सर्विसेज के exam में हेल्पफुल रहे। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं, टेलीग्राम चैनल है मेरा, उसका लिंक मैंने शेयर किया है, आप मुझसे जुड़ सकते हैं। जुडिशरी से रिलेटेड कोई ना कोई अपडेट जो रहती है वो मैं रेगुलर उसमें डिस्कस करता रहता हूँ, right. Thank you very much, all the best.